भारत में पिछले 24 घंटों में कोविड 19 केसों में 3.7 फ़ीसदी की कमी पाई गई। सूत्रों के अनुसार सिद्धार्थ शुक्ला के पोस्टमार्टम रिपोर्ट में शरीर पर कोई भी जख्म नहीं पाया गया। मुंबई के ओशीवारा में दोपहर 12 बजे किया जाएगा उनका अंतिम संस्कार। सिंगर हनी सिंह के खिलाफ घरेलू हिंसा के मामले में तीस हजारी कोर्ट में आज होगी सुनवाई। पश्चिमी बंगाल में डीजीपी नियुक्ति के मामले में ममता बनर्जी सरकार को सुप्रीम कोर्ट से नहीं मिली राहत। टोक्यो पैरालंपिक के हाई जंप मुकाबले में प्रवीण कुमार ने जीता सिल्वर मेडल, जेपी नड्डा ने दी बधाई। अमेरिका के न्यूयॉर्क में तूफ़ान का कहर, इकतालीस लोगों की मौत। विस्तारा एयरलाइंस ने लॉन्च किया गिफ्ट कार्ड, फेवरेट सीट पर बुकिंग करने के लिए मिलेंगे कई फ़ायदे। अफ़गानिस्तान में जुम्मे की नमाज़ के बाद तालिबान सरकार का होगा ऐलान, सुप्रीम लीडर तय करेंगे कौन बनेगा प्रधानमंत्री। क्रिकेट में चौथे टेस्ट की पहली पारी में एक सौ इक्यानवे रन पर सिमटा भारत, इंग्लैंड ने 55 रन पर गंवाए तीन विकेट। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने हथियार तस्कर को किया गिरफ़्तार, नक्सलियों से संबंध भी आए सामने।